हेलो फ्रेंड, मैं kumar sourav solar academy में आपका स्वागत है। फ्रेंड, आज के वीडियो में इंटरेस्टिंग टॉपिक पे बात करने वाले हैं। जैसे कि आप थंबनेल पे देख ही लिए होंगे कि इंसान को Current कब लगता है। इंसान को Current जो लगता है वह Current एम्पेयर से लगता है या फिर Voltage से लगता है। कितना Voltage चाहिए होता है एक इंसान को Current लगने के लिए, कितना एम्पेयर चाहिए होता है एक इंसान को Current लगने के लिए। इस तरह का बहुत सारा क्वेश्चन होता है हर एक इंसान के दिमागों में। तो आज इन पे हम बात करने वाले हैं। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये जान लेते हैं कि इंसान को जो Current लगता है इसके लिए Current, Voltage और रेसिस्टेंस, ये तीनों मैटर करता है इंसान को Current लगने के लिए। डिपेंड ये तीनों करता है, आपका Current कितना है, Voltage कितना है, या फिर उसका रेसिस्टेंस कितना है बॉडी का। तो एक एक करके हम बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं रेसिस्टेंस पे। रेसिस्टेंस क्या है? एक अवरोध है, जिसे हम लोग हिंदी में बात बात करते हैं रुकावट। जो Current के फ्लो में जो रुकावट बनता है उसे हम रेसिस्टेंस कहते हैं। जैसे कि इंसान का बॉडी जो होता है, जो टिश्यू होता है शरीर में, इसमें जो सेल्स होते हैं ये रुकावट बनते हैं Current के फ्लो में। तो कितना रेसिस्टेंस होता है? रेसिस्टेंस जितना ज़्यादा रहेगा Current उतना कम फ्लो करेगा। पहले आप ये कंसेप्ट क्लियर कर लो। रेसिस्टेंस का वैल्यू अगर मैं रखूँ एक सौ और एक रखूँ दस, तो ज़्यादा कौन Current किस में ज़्यादा फ्लो करेगा? तो दस में फ्लो करेगा, क्योंकि रेसिस्टेंस का वैल्यू जितना कम Current उतना ज़्यादा फ्लो करेगा। ये बात कॉन्सेप्ट आप क्लियर कर लो। तो रेसिस्टेंस का वैल्यू जो होता है इंसान के शरीर का, जब इंसान का ड्राई रहे मतलब सूखा रहे तो एक लाख ओम होता है। रेसिस्टेंस को हम ओम में मेज़र करते हैं, उसका यूनिट जो है ओम होता है। तो एक लाख ओम होता है जब ड्राई रहता है। लेकिन जब वेट गीला रहे, इंसान का शरीर जैसे पानी हमने भिगो दिया, तब अगर रेसिस्टेंस चेक करें तो उस समय उसका जो रेसिस्टेंस हो जाता है वो एक हज़ार ओम पहुँच जाता है। कहाँ? एक लाख से एक हज़ार ओम पहुंच जाता है। इसका मतलब गीले शरीर में ज़्यादा Current पास होता है। और ये नेचुरल सा थिंग्स है कि आप जानते भी होंगे गीला चीज़ में जल्दी Current फ्लो करता है। तो वैसे ही इंसान जब गीला रहेगा तो रेसिस्टेंस कम हो जाएगा, कितना हो जाएगा? एक हज़ार ओम पहुंच जाता है। लेकिन ड्राई रहने पे एक लाख ओम। तो ये रेसिस्टेंस का कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया। अब हम लेते हैं दो केस। पहले केस में हम क्या करेंगे, जो आप वायर देखते हो ना, ग्यारह हज़ार वोल्ट वाला जो वायर होता है, उस वायर में क्या होता है, Voltage ग्यारह हज़ार होते हैं। हम हमने सपोज that मान लिया कि उसमें जो Voltage आ रहा है ग्यारह हज़ार वोल्ट आ रहा है, लेकिन एम्पेयर जो है वो वन मिली एम्पेयर आ रहा है। तो इंसान को Current लगेगा? नहीं लगेगा। क्यों नहीं लगेगा? इंसान को Current लगने के लिए एम्पेयर भी चाहिए होता है और Voltage भी चाहिए होता है। अगर दोनों में से कोई एक हाई है पर एक पूरा लो है तो Current नहीं लगेगा। दोनों को समान बैलेंस होना चाहिए दोनों में, Current में भी और Voltage में भी। तो कितना होना चाहिए आगे हम देखेंगे। पहले मैंने एक केस क्या लिया, Voltage ज़्यादा था इसमें ग्यारह हज़ार वोल्ट, Current क्या था बहुत कम था, सिर्फ एक मिली एम्पेयर था, तो इंसान को Current नहीं लगेगा। अब दूसरा केस देखते हैं। हमने मान लिया कि ग्यारह हज़ार वोल्ट के बदले में ग्यारह हज़ार एम्पेयर आ रहा है, मतलब सेकेंड केस में एम्पेयर बहुत ज़्यादा है, ग्यारह हज़ार एम्पेयर आ रहा है Current, और इसका Voltage जो है उस केस में सिर्फ एक वोल्ट आ रहा है, तो इस केस में भी Current नहीं लगेगा इंसान को। दोनों चाहिए होता है, Current भी चाहिए होता है और Voltage भी चाहिए होता है। तीसरा नंबर हम केस लेते हैं। तीसरे नंबर केस में क्या है, घर में जो सप्लाई आता है कितना वोल्ट आता है, दो सौ बीस दो सौ तीस वोल्ट आता है। तो अज्यूम कर लिया हमने कि घर में जो सप्लाई आ रहा है उतना ही वोल्ट आ रहा है, लेकिन उसमें जो एम्पेयर है वो कितना एम्पेयर आएगा जो इंसान को झटका लगेगा। तो सबसे पहले स्टार्टिंग से करते हैं कि अगर मान लो जीरो मिली एम्पेयर से लेके वन पॉइंट फाइव मिली एम्पेयर तक आता है Current, तो इंसान को क्या होगा, फील होगा। जो होता है ना टच करने पे फील होता है, हाँ चलो Current आ रहा है, वो फील होगा उसको वन पॉइंट फाइव मिली एम्पेयर। अब ये मिली एम्पेयर क्या है, तो हज़ार मिली एम्पेयर को मिल मिला के बनता है एक एम्पेयर। अब वन पॉइंट फाइव मिली एम्पेयर से ट्वेंटी मिली एम्पेयर तक अगर Current आता है, कहाँ पे, घरों में जो दो सौ बीस वोल्ट वाला सप्लाई आ रहा है, तो क्या होगा, इंसान को पेन फील महसूस होगा, मतलब Current लगने पे उसको थोड़ा सा पेन फील महसूस होगा। अगर बीस मिली एम्पेयर से तीस मिली एम्पेयर तक आता है तो इंसान को झटका लगेगा, मतलब होता ना कि जब छूते हैं तो वायर को तो ज़ोरदार झटका लगता है, तो उस तरह से ज़ोरदार झटका लगेगा। उस केस में क्या होगा, उसको बहुत दर्द भी होगा, शरीर में दर्द होने लगेगा तीस मिली एम्पेयर तक आता है तो। और तीस मिली एम्पेयर से अगर सौ मिली एम्पेयर तक का Current आ रहा है, तीस मिली एम्पेयर से सौ मिली एम्पेयर तक का Current आ रहा है, then इंसान का जो बॉडी है उस बॉडी को डैमेज कर देगा, मतलब एक तरह का घाव हो जाएगा, शरीर का जो मांसपेशी है वो उसमें अकड़ जकड़ जाएगा अगर हंड्रेड मिली एम्पेयर तक आता है। और हंड्रेड मिली एम्पेयर के अगर क्रॉस कर गया तो इंसान का डेड निश्चित है। हंड्रेड मिली एम्पेयर से ऊपर अगर आ गया तो इंसान का मौत निश्चित है। कितने वोल्ट पे, दो सौ बीस वोल्ट जो घरों में सप्लाई आ रहा है। तो हमने Voltage अज्यूम किया था कितना तीसरे केस में, दो सौ बीस। अब जो है चौथे नंबर केस लेते हैं। एक इंसान का जो शरीर है वो गीला है पर वेट है, तो उस केस में क्या है, थर्टी वोल्ट से इंसान को फील होना स्टार्ट हो जाता है। लेकिन अगर ड्राई है, सूखा है इंसान का शरीर, तो पैंतालीस वोल्ट से इंसान को फील होना स्टार्ट हो जाता है। एम्पेयर ज़्यादा रहेगा लेकिन Voltage मिनिमम नहीं रखा। थर्ड केस में क्या था, एम्पेयर मिनिमम से स्टार्ट कर रहे थे हम, और फोर्थ केस में Voltage मिनिमम से स्टार्ट कर रहे थे। तो मिनिमम जो है अगर गीला शरीर पे तीस वोल्ट और सूखा शरीर रहेगा, अगर ड्राई रहेगा तो पैंतालीस वोल्ट से फील होना स्टार्ट हो जाता है। तो हमें ये पता चलता है, इसका पूरा मॉरल निकाला जाए, पूरा समरी निकाला जाए, तो इंसान को Current कितने वोल्ट से और कितने एम्पेयर से लगते हैं। तो एक इंसान को Current के लिए चाहिए होता है तीस मिली एम्पेयर और Voltage कितना, पैंतालीस वोल्ट। अगर पैंतालीस वोल्ट, अगर Voltage पैंतालीस रहे और एम्पेयर तीस मिली एम्पेयर है तो इंसान को झटका लगेगा। मिनिमम ये एक तरह का समझ लो कि ये बेंचमार्क बन गया है कि तीस सॉरी पैंतालीस वोल्ट और तीस मिली एम्पेयर, इतने अगर आते हैं तो इंसान को झटका लगेगा। लेकिन अब आते हैं ग्राउंड पे बात करते हैं। ये ग्राउंड लेवल लेवल का बात नहीं था, ये था थ्योरेटिकल बात। इस पे मैं उतना बिलीव नहीं करता, क्योंकि कभी भी इंसान को current लगेगा तो क्या वो मेज़र करेगा क्या पहले कि कितना एम्पेयर है, हम फिर हम उसमें वायर में सटते हैं? ऐसा तो होता नहीं है। कोई भी इंसान को जो current लगा, आज तक आप हिस्ट्री निकाल के देखो तो वो मेज़र करके थोड़ी ना उसे current लगा कि हाँ हमें मेज़र करते हैं तब हम देखते हैं इसमें current लगता है कि नहीं लगता है। अगर current लगना होता है तो वो ऑटोमेटिकली लग लगता है, चाहे वो एम्पेयर मेज़र करे कि ना करे, voltage उसका जान पता है उसे कि नहीं पता है, current पता है कि नहीं पता है, लेकिन current जब लगना होता है तो लग जाता है। लेकिन हमें ये पता होना चाहिए कि किस किस सिचुएशन में current लग सकता है। एम्पेयर तो मेज़र कोई नहीं करेगा, क्योंकि किसी के पास मल्टीमीटर, क्लाइमेटर या फिर एमीटर तो होता नहीं है कि हम current मेजर करें, ऐसा तो है केस है नहीं। तो हम क्या कर सकते हैं, हमें दो तीन चीज़ पता होना चाहिए, बस इतना काफ़ी है। ये सब थ्योरेटिकल नॉलेज पे हमें नहीं जाना चाहिए। सबसे पहला चीज़ कि current किन किन सोर्स से हमें लगता है। पहला जो घरों में सप्लाई आता है वायर वाला, एक उससे, दूसरा बैटरी से, तीसरा solar पैनल। बस ये तीन ही मीडियम है ना current लगने का, ये तीन मीडियम से current लग सकता है। पहले तो ये कंसेप्ट क्लियर कर लो आपकी, current जो है ए सी हो या डी सी हो, दोनों में current लगता है, ये आपका कंसेप्ट क्लियर कर लो। अब हमने हमने जाना कि मीडियम कितना है, हमारे पास सिर्फ तीन है। एक जो घरों में सप्लाई आ रहा है ए सी वाला अल्टरनेटिंग current, दूसरा बैटरी, तीसरा solar पैनल। तो ये तीन सोर्स है। अब तीनों में हम जान लेते हैं कि एक एक स्टेप में। पहला हम ये जानते हैं कि घरों में जो सप्लाई आ रहा है voltage कितना है, दो सौ बीस, तो ये लिमिट से क्रॉस है। मैंने लिमिट क्या बोला था, पैंतालीस, चलो voltage हाई आ रहा है। और एम्पेयर कितना आता है, एम्पेयर तो कोई लिमिट ही नहीं है उसका, मतलब बहुत एम्पेयर आता है, तो एम्पेयर भी हाई है और voltage भी हाई है। तो इसलिए आप घरों में जो सप्लाई आता है उसमें वायर छूना मत, आपने फेज छू लिया और न्यूट्रल छू लिया तो आप गए काम से, ठीक है, तो वहाँ पे आपको नहीं छूना। अब बात करते हैं बैटरी में, तो बैटरी में कितना है, मान लो डेढ़ सौ एम्पेयर का बैटरी, एम्पेयर तो बहुत हाई है, चलो हमें चाहिए कितना था, सिर्फ मिली एम्पेयर चाहिए था, लेकिन एम्पेयर डेढ़ सौ है या दो सौ या चालीस है, तो एम्पेयर बहुत ज़्यादा है, एम्पेयर पे बात ही नहीं करते। Voltage कितना है, बारह वोल्ट, हमें कितना चाहिए था, पैंतालीस वोल्ट। मैंने क्या बोला, बेंचमार्क है पैंतालीस वोल्ट, तो पैंतालीस वोल्ट तो बैटरी में, एक बैटरी में आता नहीं है, एम्पेयर तो बहुत ज़्यादा है, इसलिए एक बैटरी में current नहीं लग सकता है। तो आपको एक बैटरी छुओ, एक बैटरी में कोई भी काम करो तो उसमें current नहीं लगेगा। हाँ, इस केस में एक बात आता है कि अगर हम बैटरी को सीरीज़ कर लें, आपको पता है कि सीरीज़ में क्या होता है, voltage जुड़ता है, voltage ऐड होता है। अगर हम चार बैटरी को सीरीज़ कर ले तो कितना हो जाएगा, अड़तालीस वोल्ट, मतलब अड़तालीस वोल्ट हो जाएगा। तो यहाँ से हमें current लग सकता है, क्योंकि voltage भी बढ़ गया, एम्पेयर तो वैसे ही बैटरी का हाई होता है, हाई एम्पेयर वाला बैटरी होता है, तो current लग सकता है। हमें current कब लगेगा, जब हम चार बैटरी का सीरीज़ कर देते हैं तो Voltage जुड़ जाता है कितना, अड़तालीस हो जाता है, जो कि बेंच मार्क से ऊपर हो गया। मैंने क्या बोला था, वो बेंच मार्क पैंतालीस वोल्ट से ऊपर का voltage, तो पैंतालीस से ऊपर हो गया। एम्पेयर भी ज़्यादा है क्योंकि कोई भी बैटरी होता है वो तो तीस एम्पेयर से ऊपर का ही होता है बैटरी, नीचे का तो एम्पेयर का होता नहीं है। सौ एम्पेयर, डेढ़ सौ एम्पेयर, दो सौ एम्पेयर का बैटरी होता है, तो एम्पेयर भी बहुत ज़्यादा है और voltage भी बढ़ गया। तो इस केस में आपको current लग सकता है जब चार बैटरी का आप सीरीज़ करते हो। तो अगर सिंगल बैटरी का छूते हो तो current नहीं लगेगा। अब बात करते हैं solar पैनल। तो solar पैनल जो होता है वो कम वोल्ट का होता है। कोई भी एक सिंगल पैनल जो होता है वो कितना वोल्ट होगा, हाईएस्ट होगा तो तीस वोल्ट पैंतीस वोल्ट तक का होगा एक पैनल, लेकिन उसका एम्पेयर कितना होता है, आठ होता है। चलो ठीक है, एम्पेयर ज़्यादा है लेकिन voltage कम है, इसलिए एक पैनल को आप छू सकते हो, उस पर current नहीं लगेगा। लेकिन हाँ, दो पैनल तीन पैनल को आप सीरीज़ कर लिए हो तो voltage उसका बढ़ जाएगा, एम्पेयर तो ऐसे ही ज़्यादा है, उस केस में current लग सकता है। इसीलिए आपको सावधान रहना है। दो तीन पैनल को आप सीरीज़ करने के बाद दोनों को, दोनों फेज और सॉरी मेल कनेक्टर और फीमेल कनेक्टर के अंदर उंगली नहीं डालना या दोनों रेड वायर या ब्लैक वायर को नहीं पकड़ना है, क्योंकि वहाँ एम्पेयर तो आठ एम्पेयर एक पैनल देता है और voltage भी बढ़ जाएगा। उस केस में क्या है, आपको current लग सकता है। आपको बैटरी में सीरीज़ नहीं करना है, सीरीज़ करके नहीं छूना है, क्योंकि सीरीज़ करने के बाद voltage बढ़ जाएगा। पैनल में भी सीरीज़ करके नहीं छूना है। और खैर मेन सप्लाई एसी सप्लाई में तो छूना ही नहीं है, क्योंकि वहाँ पे तो ऑलरेडी current भी हाई है और voltage भी हाई है। उस केस में आप फेज न्यूट्रल छूते हैं तो current लगता है। प्रैक्टिकल ग्राउंड लेवल पे जो मैंने अभी बताया वो ध्यान में रखना है आपको। तीनों केस बता दिया, बैटरी का भी, पैनल का भी और जो मेन सप्लाई आ रहा तीनों का मैंने कंसेप्ट बता दिया आपको। मैं एक और वीडियो बनाऊंगा इससे रिलेटेड, एम्पेयर से रिलेटेड, वो मैं जल्द ही लाने वाला हूँ। थोड़ा सस्पेंस है उसमें, और ज़्यादा कंसेप्ट मैं क्लियर करूँगा आपका। Voltage और current को लेके मैं बहुत कुछ बताने वाला हूँ उस वीडियो में। तो इस वीडियो में इतना ही, मिलेंगे हम अगले वीडियो में कोई नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर।